नमस्कार किसान साथियों, Farmer's Welfare Hub के चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करते हैं आप सभी तंदुरुस्त और सेहतमंद होंगे। किसान साथियों, बात करते हैं धान की। तो धान की मंडियों में अभी खरीद जो है वो एकदम से बंद हो गई है। जो निर्यातक हैं या Exporter है हमारे, जो धान को एक्सपोर्ट करते हैं, उन्होंने बिल्कुल देश भर की मंडियों में, चाहे हरियाणा, पंजाब, कोई भी मंडी हो, उससे मंडियों से अनाज लेना बिल्कुल बंद कर दिया है। कल भी जो मंडी में बिल्कुल कोई ख़रीदारी नहीं हुई किसी भी किस्म की, और आज भी जो मंडी में धान की ख़रीदारी नहीं हुई। इसकी वजह से जो मेन वजह इसके बताई जा रही है, जो न्यूनतम निर्यात मूल्य है यानी कि मिनिमम एक्सपोर्ट प्राइस है, वो 1200 डॉलर का फैसला जो है वो सरकार का भी कायम है। सरकार से जो एसोसिएशन है, चावल एसोसिएशन, उन्होंने मांग की है कि इस फैसले को तुरंत वापस लिया जाए जब तक यह खरीद बंद रहेगी। अगर सरकार अपना फैसला वापस नहीं लेती तो जो चावल निर्यातकों की तरफ से यह हड़ताल जारी रहेगी। यह मूल्य 1200 डॉलर तय हुआ था और जो एसोसिएशन है चावल एक्सपोर्ट एसोसिएशन, तो उनकी तरफ से इसको साढ़े आठ सौ प्रति डॉलर जो करने की मांग उठाई जा रही है लगातार, और इसी के चलते जो अभी मंडियों में ख़रीदारी बंद की है। काफ़ी किसानों को इसमें दिक्कत आ रही है। किसान जो धान लेके गए हुए हैं मंडियों में, या अभी ले जा रहे हैं, तो उनकी डेरियाँ वैसी की वैसी पड़ी हैं। कोई भी ख़रीदार किसी भी मंडी में नहीं है। पूरा जो ऑल इंडिया लेवल पर यह हड़ताल हुई है। जो अखिल भारतीय चावल निर्यात एसोसिएशन है, उनके प्रधान और उप प्रधान का कहना है कि 25 अगस्त से जो कृषि और जो खाद्य जो एक्सपोर्ट होते हैं उन पर 1200 डॉलर प्रति मैट्रिक टन जो विदेशी निर्यात बोर्डिंग का चार्ज लगाया था, जबकि इसको साढ़े आठ सौ डॉलर तक करना चाहिए। इसी जो बोर्डिंग या इसी जो चार्ज लगाया है भारत सरकार ने, उसको हटाने के लिए यह फैसला लिया गया है। तो उनको यह बिल्कुल 700 डॉलर से 900 डॉलर तक इसका निर्यात मूल्य उनको आवारा खाता है, यानी कि इसी मूल्य तक वो यह एक्सपोर्ट कर सकते हैं। अगर 1200 चलेगा तो सिर्फ दो चार ही किस्में हैं, जैसे 1401 है, 1121 है या कुछ एक दो और किस्में हैं, वही सिर्फ एक्सपोर्ट हो सकेंगी। बाकी जो किस्में हैं वो एक्सपोर्ट नहीं हो पाएंगी, जिसकी वजह से जो चावल एसोसिएशन को है, जो भी Exporter है हमारे, तो उन्हें काफ़ी घाटा पड़ेगा, वो एक्सपोर्ट की मांग को पूरा नहीं कर पाएंगे। इसी के चलते यह हड़ताल हुई है। जो हरियाणा चावल निर्यातक एसोसिएशन है, उन्होंने जो मुख्यमंत्री को भी लेटर लिखा है और ईमेल भी की है कि इसको जल्द से जल्द 1200 डॉलर वाला जो प्रतिबंध है उसको हटाकर साढ़े आठ सौ डॉलर प्रति टन किया जाए। तो इसी के चलते जो ये हड़ताल जारी है, कल भी ख़रीदारी नहीं हुई, आज भी नहीं हुई है, बिल्कुल मंडी खाली पड़ी है, कोई भी ख़रीदार नहीं है। अगर आप भी अपना धान मंडी में लेके जाने की सोच रहे हैं तो इस पे अपने शहर की मंडी में पता ज़रूर कर लें। ये हड़ताल अभी थोड़ा लंबा चलेगी। पहले यह फैसला वापस लेने का आश्वासन दिया था, लेकिन पूर्ण तौर से इसको लागू नहीं किया गया था। अभी जो है, जो चावल एसोसिएशन है वो हड़ताल पे जा चुकी है। आ, कोई पता नहीं कब तक यह हड़ताल चलेगी, लेकिन मंडियों में अभी कोई माल नहीं खरीदा जा रहा। तो ये बड़ी अपडेट है किसान साथियों, आप भी अपनी मंडी में पता कर लें चावल जाने से पहले, ताकि आपको किसी दिक्कत का सामना ना करना पड़े। सो किसान साथियों, जानकारी अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा किसान साथियों से ज़रूर शेयर करें, ताकि वो भी इस जानकारी का फ़ायदा ले सके। और इसी तरह की खेतीबाड़ी से जुड़ी जानकारी जो के लिए या नई अपडेट के लिए Farmer's Welfare Hub के चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद किसान साथियों, आपका दिन शुभ हो।